सच दिखाते हैं हम ताकि जूट के बाजार में सच फीका ना पड़ जाये कें सच दिखाते हैं हम ताकि कुर्सी पर बैठने वालों को जमी की एहमियत याद रहे सच दिखाते हैं हम क्योंकि हम हैं प्रतेक यूज गाई मधवनी कलेक्टरेट के सामने भारतिय मित्र पार्टी द्वारा प्रधान मंतरी नरिद्र मोधी ग्रीह मंतरी अमित्सा योगी आदित नाथ और नीतिस कुमार का भारतिय मित्र पार्टी ने पुतला दहन कर विरोध जताया है भारतिय मित्र पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष धनिस्वर महतों ने कहा कि जिस तरीके से बीजेपी के नेता दिली में शाहीन भाग जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं C, A, NRC, NPR के खिलाप उनको बीजेपी के नेता कहते हैं कि देश के गदारों को गोली मारो उसी के आगले दिन दो युवक बंदूक लेकर भीर में शामिल हो जाते हैं और लोगों को धमकाने लगते हैं उसके एक दिन बाद एक युवक बंदूक लेकर पिस्टॉल लहराता है और दिल्ली पुलिस मूक दर्सक बन के तमासा देखती है जो कि देश की राजधाने दिल्ली है और किंद्र सासित प्रदेश है दिल्ली पुलिस किंद्र के आधीन ह ग्रिह मंत्री के नित्रत पर काम करते और वहाँ पर युवक गोली चला देता है पुलिस तमासा देखती रह जाती है अमिक साहजी का ट्विट आता है दिल्ली पुलिस को जांच के आधेश दे दिये के हैं क्या इतना बोलना काफी है पुलिस चाती तो उस बदमास को पकर स उसके पैरों में गोली मार सकती थी लेकिन या सब ही घटना कम पुलिस प्रसासन की मौजूदगी में और कुछ हातों की मीटर की दूरी पर पुलिस तमासा देख रही थी इसका मतलब है कि शाहिन बाग में जो गोली कांड हुआ है वा भाजपा के RSS के सारे के उपर हुआ इसन बाग में जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं वा दिल्ली को सीरिया बनाना चाहते हैं सीरिया तो वह मासूम लोग नहीं बनाना चाहते हैं लेकिन RSS के लोग भारतिय जन्ता पार्टी के लोग उसे जरूर सीरिया बनाने की कोसिस कर रहे हैं प्रोटेस्ट के अंदर और उसके अगले दिन कल आपने देखा होगा किस तरह RSS के आतंकीन है पहात्मा गांदी के जिस दिन गोड से ने पहात्मा गांदी की जान ली थी ठीक उसी दिन कल तीस जनवरी को एक खिर से एक गोड से पैदा हुआ और कल की घट्टा गोली मारने का जो काम किया भार्तिय मित्र पाटी इसकी घोड निंदा करती है और एक बात कहे दू मैं आपसे के RSS संगठन एक आतंकी संगठन है जिसका आजादी के बाद जम्हात्मा गांदी को गोली बारा गया था उसी टैम उस संगठन को परतिबंद करने का काम लोपुरुस सरदार बल्नम भाई पटेल ने किया था लेकिन जवाहरलाल नहरू ने उस आतंकी को संगठन को पुना चालू करने का काम किया था और उसी का रिजल्ट है कि कल फेरे गोड से भारत के अंदर पैदा हुआ और ऐसे गोड से को चोराहे पे भासी देनी चाहिए जदी भारतिय जन्ता पार्टी और आरेसेस के आतंकी सुधरेंगे नहीं तो आने वाले समय के अंदर एक एक गोड से को फासी की सजा मिलेगी यह मैं आपको केताबनी दे रहा हूँ आने वाला समय आरेसेस के लोगों के लिए इनके आतंकी संगठन के लिए अच्छा नहीं होगा